हो सकता है दोस्तों कि आपके जीवन में भी कोई गंभीर बीमारी हो, हो सकता है आप एक गंभीर समस्या से होकर जूझ रहे हों, हो सकता है आप किसी परेशानी में हों, अपने जीवन में स्ट्रगल कर रहे हों।
मेरे परमेश्वर, आज बहुत से लोग प्रभु अपनी पारिवारिक समस्या लेकर, अपने जीवन की, अपने परिवार की, जॉब की, स्टडी की या फिर बहुत सी बातों को लेकर बैठे, खुदावंद आज इनकी प्रार्थना का उत्तर आप दे मेरे पिता।
हम आपका धन्यवाद करते हैं क्योंकि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है। यदि आप प्रार्थना करवाना चाहते हैं तो prayer center में कॉल करें, हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे। धन्यवाद।
Praise the Lord. दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज rat ki prarthna में। और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि हो सकता है आप अपने आंसुओं को बहा रहे हों, किसी कारण से आप अपने जीवन में इतने परेशान हों कि आप रो रहे हैं, आंसुओं को बहा रहे हैं, आप इतनी मुसीबत में हैं कि आपके पास रोने के अलावा और कोई ऑप्शन नहीं है। तो आज परमेश्वर का वचन आपको उत्साहित करता है। परमेश्वर का वचन आपसे कहता है कि परमेश्वर आपके आंसुओं को पोंछ डालेगा। परमेश्वर ने आपके आंसुओं को देख लिया है और परमेश्वर उस दुख के विषय को, उस कारण को जिसके कारण आप आंसू बहा रहे हैं, उसे आपके जीवन से दूर कर देगा। इसलिए आप निराश न होएं, परमेश्वर पे भरोसा रखें, प्रार्थना में लगे रहें, वो निश्चय आपके आंसुओं को पोंछेगा और आपको उस दुख से, उस समस्या से, उस बीमारी से, उस परेशानी से जिसके कारण आज आप अपने आंसुओं को बहा रहे हैं, उससे आपको छुटकारा देगा। एक वचन हम लोग पढ़ेंगे, दूसरा राजा उसका 20 अध्याय और 5 पद, जहां पर कुछ इस प्रकार से लिखा है।
लौटकर मेरी प्रजा के प्रधान हिजकिय्याह से कह कि तेरे मूल पुरुष दाऊद का परमेश्वर यहोवा यो कहता है, मैंने तेरी प्रार्थना सुनी और तेरे आंसू देखे हैं। देख, मैं तुझे चंगा करता हूँ, परसों तू यहोवा के भवन में जा सकेगा। आमीन।
दोस्तों, यहां पर हम देखते हैं राजा हिजकिय्याह के बारे में। उसके जीवन में कुछ इस प्रकार से हुआ कि एक बार वो बीमार हो गया और जब वो इतना बीमार हो गया कि वो अपने जीवन के अंतिम क्षणों में है, तो परमेश्वर के द्वारा एक भविष्यवक्ता उसके पास भेजा गया और उस भविष्यवक्ता ने उससे कहा कि तेरे पास बहुत कम दिन है, इसलिए तो तुझे जो कुछ करना है वो तू कर ले। जब हिजकिय्याह ने इस बात को सुना कि मेरे पास बहुत कम समय है, तो वो परमेश्वर के पास गया और अपने आंसुओं को बहाने लग गया। परमेश्वर के सम्मुख बैठकर रोने लगा, प्रार्थना करने लगा। बाइबल कहती है वो भविष्यवक्ता उसके आंगन से बाहर भी नहीं गया था कि परमेश्वर ने हिजकिय्याह की प्रार्थना को सुन लिया और उसके आंसुओं को परमेश्वर ने देख लिया। और तुरंत से परमेश्वर ने उस भविष्यवक्ता से कहा कि तू फिर से मेरे सेवक के पास जा, तू फिर से हिजकिय्याह के पास जा और उससे कह कि मैंने तेरी प्रार्थना को सुन लिया है, मैंने तेरे आंसुओं को देखा है इसलिए मैं तुझे चंगा करता हूं, तू फिर से मेरे भवन में जाएगा। और परमेश्वर ने इसी प्रकार से अपने वचन के अनुसार उसके जीवन में किया और पंद्रह साल उसके बढ़ा दिए और उसको फिर से लंबी उम्र परमेश्वर ने दे दी। जो मरने पर था, जो मृत्यु की सैया पर था, उसे परमेश्वर ने फिर से खड़ा कर दिया। वो फिर से तरोताजा हो गया, फिर से भला चंगा हो गया, फिर से सामर्थी हो गया और कई सालों तक वो फिर से इस धरती पर जीवित रहा। क्यों? उसने परमेश्वर से प्रार्थना किया और परमेश्वर ने उसकी प्रार्थनाओं का उत्तर दिया। उसने परमेश्वर के सामने अपने आंसुओं को बहाया, उसके सामने वो झुका। हो सकता है दोस्तों कि आपके जीवन में भी कोई गंभीर बीमारी हो, हो सकता है आप एक गंभीर समस्या से होकर जूझ रहे हो, हो सकता है आप किसी परेशानी में हो, अपने जीवन में स्ट्रगल कर रहे हो, जिसके कारण आप निराश हैं, दुखी हैं, परेशान हैं, चिंतित हैं, अपने आंसुओं को बहा रहे हैं, निराश हो रखे हैं, कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा। तो आज शाम में परमेश्वर का वचन आपको उत्साहित करता है। परमेश्वर का वचन कहता है कि मैंने तेरी प्रार्थना को सुन लिया है, मैंने तेरे आंसुओं को देखा है और निश्चय परमेश्वर आपको छुड़ाएगा, निश्चय वो आपके आंसुओं को पोंछ डालेगा, निश्चय वो आपको हील करेगा, निश्चय वो आपको चंगा करेगा, निश्चय आपको इस परिस्थिति से बाहर निकालेगा, आपके जीवन में काम करेगा, आपके बच्चों के जीवन में काम करेगा, आपके परिवार में काम करेगा और उस परिस्थिति से जिसमें आज आप पड़े हुए हैं उससे प्रभु आपको बाहर निकालेगा। हो सकता है आप में से कुछ ऐसे भाई बहन भी हों जो सोच रहे हैं कि हम जीवन के अंतिम क्षणों में हैं, जो सोच रहे हैं अब कोई उपाय नहीं है, जो सोच रहे हैं अब कोई रास्ता बाकी नहीं बचा, लेकिन परमेश्वर के लिए कोई भी काम असंभव नहीं है। वो असंभव को संभव करने वाला परमेश्वर है। आप उस पर भरोसा रखें, वो आपके जीवन में काम करेगा, वो अपने वचन को आपके जीवन में पूरा करेगा। उसने कहा कि मैंने तेरे आंसुओं को देखा है, मैंने तेरे आंसुओं को देखा है, मैं तुझे चंगा करता हूं, मैं तेरे जीवन में काम करूंगा। इसलिए निराश ना हो, दुखी न होएं, परेशान नहीं, परमेश्वर के वचन पर भरोसा रखें, प्रार्थना में लगे रहें, विश्वास में बने रहें, वो आपके जीवन में अवश्य काम करेगा। सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुतायत से आशीष दे। आमीन।
परमेश्वर के वचनों पर मनन करने से आप प्रभावशाली होंगे और आपके काम सफल होंगे। इसलिए इन परमेश्वर के वचनों को अपने घर पर लगा लें और दिन रात इन पर मनन करें, तो परमेश्वर आपको आशीषित करेंगे, इन वचनों को आपके जीवन में पूरा करेंगे। यदि आप इन वचनों को फ्रेम में चाहते हैं तो इस नंबर पर कांटेक्ट करें eight zero seven seven zero zero seven six nine five. धन्यवाद।
सबको जय मसीह की।
मेरा नाम सरोज है, मैं देहरादून से बोल रही हूँ। मेरी गवाही यह है कि मैंने पिछले हफ्ते अपने बहू बेटे के लिए प्रार्थना करवाई थी कि मेरे बहू बेटे अपने मैके से आई बहू मेरी मेरे साथ सही व्यवहार कर सके और सिस्टर अमृता ने प्रार्थना करवाई थी। जब वो आए तो उन्होंने मेरे साथ बहुत सही व्यवहार किया। इसके लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ सिस्टर अमृता ब्रदर बी के और पूरी टीम का धन्यवाद देती हूँ। आमीन।
तो हम प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद करते हैं इस सुंदर शाम के लिए। मैं आशा करती हूँ बड़े ध्यान से आपने प्रभु के वचन को सुना है और ये वचन आपके जीवन में कार्य करेगा। परमेश्वर आपके आंसुओं को पोंछेगा। सो आइए हम सब मिलकर प्रार्थना करें। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं प्यारे पिता, भले और अच्छे और प्रेम करने वाले पिता, हम आपके सम्मुख आते हैं, आपके सिंहासन के समीप आते हैं और आपको आदर देते हैं पिता, आपका आदर देते हैं प्रभु, आदर करते हैं परमेश्वर, आपके नाम को सराहते हैं। आप आदर, सम्मान, तारीफ, जय जयकार के योग्य पिता हैं। धन्यवाद परमेश्वर कि आप हमसे प्यार करते हैं। आपका प्रभु हम सबसे पिता परमेश्वर प्रभु एक बहुत बड़ा कनेक्शन है खुदा। हम सब पिता तेरे बेटे बेटियाँ हैं और तू हमारा पिता है प्रभु। हम धन्यवाद करते हैं प्रभु जी, सच में प्रभु आपका प्रे-, आपका प्रेम हमारे लिए बहुत है, आपका अनुग्रह, आपकी दया हमारे लिए बहुत है। और परमेश्वर तूने हमारे गुनाहों को माफ किया, हमें चुना, अपनी ओर हमें बुलाया और अपना राज्य प्रभु दिया मेरे खुदा। इस बात के लिए धन्यवाद पिता। धन्यवाद करते विशेष रूप से कि आप हमारी प्रार्थनाओं को सुनकर उसका उत्तर हाँ और आमीन में देते हैं। मैं धन्यवाद करती हूँ आज हमारे साथ में मेरे प्रभु जितने भी भाई बहन बच्चे नौजवान बुजुर्ग लोग शामिल हैं, प्रभु यीशु मसीह के नाम से परमेश्वर प्रभु आप उनके जीवन में कार्य करें, उनके हालातों को बदले प्रभु, उनके मन में विचारों में जो भी बातें चल रही हैं प्रभु आज उनका सोल्यूशन दे। आज आप उनके लिए ऐसा उपाय करें प्रभु कि वो सच में जब तेरे पास आए हैं तो प्रभु वो तृप्त हो, वो छुटकारा पाए प्रभु, उनके सवालों का जवाब उन्हें मिले, उनकी प्रार्थनाओं का उत्तर उन्हें मिले। मेरे पिता आज की शाम में यदि कोई भी प्रभु गुनाह गलती हम सबसे हुआ है पिता, आपके आगे उन बातों को मानते हैं पिता, उन बातों को पिता एक्सेप्ट करते परमेश्वर कि हाँ प्रभु इन सारी बातों को प्रभु जो गलत काम है प्रभु उन बातों को आपके आगे मानते हैं प्रभु और क्षमा चाहते हैं परमेश्वर प्रभु। मेरे पिता आप हम सबको क्षमा करें पिता, और प्रभु उन बातों को हमसे दूर करें प्रभु जो आपकी दृष्टि में गलत है प्रभु। आपके वचन के अनुसार, आपकी आज्ञाओं के अनुसार हमें चलने में पवित्र आत्मा आप सहायता और मदद करें। मैं धन्यवाद करती हूँ प्रभु उस अलौकिक पवित्र आत्मा के लिए मेरे प्रभु जो तूने प्रभु हम सबको दिया है परमेश्वर। मैं धन्यवाद देती हूँ प्रभु कि वो हर घड़ी, हर समय, हर पल में हम सब की सहायता और मदद करता है और हम सब अपने जीवनों में उसकी सहायता और मदद को देखते हैं। मैं धन्यवाद करती हूँ प्यारे प्रभु जी। आज प्रभु हर एक को अपनी आत्मा से भर दीजिए प्रभु, हर एक के साथ प्रभु तेरी उपस्थिति हो, वो लोग महसूस करें पिता कि आप उनके साथ में हैं प्रभु, उनके आंसुओं को पोंछने के लिए, उनके प्रार्थना का उत्तर देने के लिए, उनके लिए सब कुछ पूरा करने के लिए पिता आप उनके साथ में मौजूद हैं प्रभु। यदि आज दिन भर में प्रभु बहुत लोग परेशानी में, चिंता में और बहुत सी समस्याओं में रहे प्रभु, परंतु इस समय जब तेरे निकट है तो प्रभु अपनी असीम शांति और आनंद उन्हें दे मेरे पिता। मेरे परमेश्वर, आज बहुत से लोग प्रभु अपनी पारिवारिक समस्या लेकर, अपने जीवन की, अपने परिवार की, जॉब की, स्टडी की या फिर बहुत सी बातों को लेकर बैठे खुदावंद, आज इनके प्रार्थना का उत्तर आप दे मेरे पिता। इनके परिवारों में शांति हो, इनके बच्चों के जीवन में आपके कार्य हो, इनके पर्सनल लाइफ में आपके कार्य हो पिता। और परमेश्वर प्रभु, यदि आज कोई भी ऐसी बात इनके जीवन में प्रभु जो इन्हें अंदर ही अंदर प्रभु बहुत ज्यादा व्याकुल कर रही है, इन्हें तकलीफ दे रही है प्रभु, ये, आ, ये बात जो किसी से नहीं कह पा रहे परमेश्वर, उस बातों का समाधान कर प्रभु। और ये बात खुलकर प्रभु जब ये तुझसे कह रहे प्रभु, तो प्रभु तू ही उन समस्याओं से इन्हें बाहर निकाल प्रभु। बहुत से लोग हैं प्रभु जो इस समय जाल में फंसे हैं परमेश्वर प्रभु, उस जाल से, उस ट्रैप से परमेश्वर उन्हें बाहर निकाले पिता। जो एडिक्शन में फंसे प्रभु, रॉन्ग रिलेशनशिप में फंसे प्रभु यीशु मसीह, वो बाहर निकलना चाहते परंतु अपनी सामर्थ्य से नहीं निकल पाते। आप पवित्र आत्मा की सामर्थ्य उन्हें दे प्रभु कि उन बातों से बाहर निकले। विशेष रूप से धन्यवाद करते प्रभु, जिस प्रकार प्रभु आपका वचन राजा हिजकिय्याह के पास पहुंचा प्रभु, जब वो अपने अंतिम दिनों में था प्रभु, जो प्रभु से बीमारी में था और वो मृत्यु के बहुत करीब था प्रभु, जब वो अपने आंसुओं को उसने बहाया, जब उसने तुझसे प्रार्थना करी प्रभु, तेरा वचन उसके पास पहुंचा कि मैंने तेरी प्रार्थना को सुन लिया है, मैंने तेरे आंसुओं को देखा है। उसी प्रकार आज प्रभु ये वचन प्रभु आपने अपने बेटे और बेटी के लिए दिया है। हर एक उस जन के लिए प्रभु जो इस समय ऐसी तकलीफ में है और परेशानियों में है पिता, उनके आंसुओं को आपने देखा, उनकी दुहाइयों को आपने सुना है प्रभु। मैं धन्यवाद करती हूँ प्रभु कि आज इन्हें हर प्रकार की उन प्रॉब्लम से बाहर निकाल प्रभु, जिसके लिए आंसू बहा रहे हैं पिता। यदि इन्होंने किसी को खोया है प्रभु, यदि प्रभु इन्हें किसी को खोने का डर है पिता परमेश्वर, यदि प्रभु आज ऐसा कुछ इन्हें महसूस हो रहा है पिता परमेश्वर प्रभु, इनसिक्योरिटी महसूस हो रही है प्रभु, ऐसे समय में प्रभु आप इन्हें सहायता और मदद करें पिता। आपसे प्रार्थना है जो इस समय बीमारी के सैया पर है, डॉक्टरों ने प्रभु इनके फैमिली मेंबर्स को जवाब दे दिया है प्रभु, इनके प्रभु परिजन प्रभु जिनके लिए प्रार्थना कर रहे हैं प्रभु, उनको डॉक्टरों ने जवाब दे दिया प्रभु जी, और बहुत ही ज्यादा प्रभु दयनीय स्थिति में है प्रभु। तो इस समय प्रभु तेरा वचन जैसे हिजकिय्याह के पास पहुंचा, वैसे ही प्रभु तेरा इस वचन को लेकर प्रभु हम उनके लिए प्रार्थना करते हैं, उन भाई बहनों के लिए, उन बच्चों के लिए, उन नौजवानों के लिए जो आज सीरियस है मेरे प्रभु, आपसे प्रार्थना है मेरे पिता। इस समय जितने लोग हॉस्पिटल में हैं, यीशु नासरी के नाम से पिता तेरी चंगाई का सामर्थ्य उनके शरीर में इसी वक्त बहने लगे प्रभु यीशु के नाम से। अंदरूनी अंग जो खराब हो चुके हैं प्रभु यीशु के नाम से वो रिन्यू हो जाए मेरे पिता प्रभु। जो किडनी जिनकी खराब हो गई है प्रभु यीशु के नाम से परमेश्वर प्रभु यीशु आप उनकी किडनी को रिन्यू करें प्रभु, इनके स्टमक को हील करे, पेनक्रियाज को हील करे प्रभु, लिवर को हील करे परमेश्वर। जिनका लिवर डैमेज हो गया प्रभु यीशु के नाम से उस लिवर को रिन्यू करे परमेश्वर। जिन्हें हार्ट प्रॉब्लम है पिता प्रभु यीशु नासरी के नाम से आप उन्हें चंगा करें पिता। इस समय मेरे प्रभु हर एक दर्द, रोग, घाव चोट को यीशु के नाम से दूर करते हैं और आपके लोगों के लिए आपकी चंगाई को, छुटकारे को मांगते हैं। प्रभु यीशु, आपका वचन कहता है कि मैं तुझे चंगा करता हूँ। यीशु मसीह इस समय छोटे बच्चों को चंगा करे, नौजवानों को चंगा करे। जितने भी लोग आज दर्द में, तकलीफ में, यदि यहाँ कहीं भी आपको चोट और घाव लगा है या फिर दर्द है, वहां पर अपने हाथ को रखें। यीशु मेरे अब्बा, धन्यवाद कि आपने इस समय प्रभु अपने लोगों को छू लिया और चंगा किया पिता। इस समय आपने उनके दर्द को दूर किया, इस समय आपने उन्हें जीवन दिया है प्रभु। इस समय परमेश्वर आप उनके बॉडी ऑर्गन्स को रिन्यू कर रहे हैं पिता। धन्यवाद परमेश्वर। सर से लेकर पैरों तक आपने चंगा किया, सर्दी जुकाम बुखार से छुटकारा दिया प्रभु, कैंसर से छुटकारा दिया, ट्यूमर से छुटकारा दिया, रसोलियों से छुटकारा दिया परमेश्वर प्रभु, प्रभु गठिया के रोग से छुटकारा दिया प्रभु, हर प्रकार के दर्द और तकलीफ से छुटकारा दिया प्रभु जी। धन्यवाद। हर एक सूजन, हर एक भारीपन यीशु नासरी के नाम से चला जाए। धन्यवाद करते प्रभु। जिन्हें कानों में समस्या है उनके कान चंगे हो जाए, आंखों में समस्या है यीशु के नाम से उनकी आंखें चंगी हो जाए, जिनके प्रभु, प्रभु गले में समस्या है यीशु नासरी के नाम से वो चंगे हो जाए। धन्यवाद पिता, सर से लेकर पैरों तक ये चंगे हो गए हैं पिता। धन्यवाद करते हैं आपका, धन्यवाद देते हैं। आज रात में मीठी और सुकून भरी नींद दे प्रभु। बुरा सपना, गलत ख्याल, गलत बातें यीशु के नाम से कैंसिल करते हैं। नया दिन ये कल आपके साथ में देखिए, प्रशंसा, तारीफ और महिमा सिर्फ तेरे नाम की इनके जीवन से होने पाए प्रभु। ये जो कुछ तुझसे मांग रहे प्रभु, यदि वो उनके लिए सही है तो प्रभु आप उनके जीवन में उस बात को पूरा करें, क्योंकि आप समय के परमेश्वर हैं। खुदावंद एक सही समय पे प्रभु उनके जीवन में आप कार्य करें। अच्छा जीवन साथी दे प्रभु, जॉब दे परमेश्वर प्रभु। और प्रभु जो भी एग्जाम्स आने वाले समय में बच्चे देने वाले हैं परमेश्वर खुदावंद आप उन्हें ज्ञान बुद्धि समझ दे, ताकि बहुत अच्छे से बच्चे अपने एग्जाम्स को दे सके मेरे प्रभु जी। और विनती है परमेश्वर इस समय प्रभु बहुत से लोग हैं प्रभु जो तेरे रास्ते से, तेरे वचन से डाइवर्ट हो गए हैं प्रभु, उन्हें अपने वचन में बढ़ने में सहायता और मदद करे परमेश्वर पिता। धन्यवाद प्रभु, हर एक बात के लिए आपका धन्यवाद करते हैं। इस प्रार्थना, इस विनती को आपके आगे रखते हुए प्रार्थना यीशु के नाम से मांग लेते हैं, सुने और ग्रहण करें। आमीन, आमीन और आमीन।